क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ये इस एक्सरसाइज का ना सबसे अच्छा क्वेश्चन लगता है। क्यों? क्योंकि ये सबसे इजी है। कैसे देखिए, इवेलुएट करना है आपको 405 का होल स्क्वायर और माइनस थ्री नाइन फाइव इसका भी होल स्क्वायर, और ये ब्रैकेट इस तरीके से लगे लिखे हुए हैं। अब इसको अगर कोई सॉल्व करने की अप्रोच लगाए और फर्स्ट टाइम में अटेम्प्ट करेगा तो कैसे करेगा पता है? वो कहेगा सर देखिए 405 पर ना स्क्वायर है, तो मैं पहले लिखूंगा 405 और उसकी मल्टीप्लाई करूंगा 405 से, तो यहाँ कुछ आएगा ऐसे ऐसे ऐसे, फिर क्रॉस लगाऊंगा, फिर ऐसे आएगा, फिर क्रॉस लगाऊंगा, ऐसे आएगा, मल्टीप्लाई कर लूँगा। और फिर इसी तरीके से मैं 395 पर स्क्वायर है तो 395 लिखूंगा और मल्टीप्लाई करूंगा, फिर से ऐसे लिखूंगा, फिर मल्टीप्लाई लगाऊंगा, फिर मल्टीप्लाई डबल, फिर ऐड, है ना, ऐसा करूंगा, फिर दोनों को माइनस कर दूंगा क्योंकि बीच में माइनस और आंसर आ जाएगा। लेकिन पता है इसको करने का एक ईजी भी मेथड है, वो क्या है? वो है आइडेंटिटी। पीछे की एक्सरसाइज में हमने इसमें पूरे में एक आइडेंटिटी लगाई थी, A square minus B square. लगा के देखो जरा, पहले आप दोनों को ऐड करेंगे और फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे। नहीं समझ में आया? अरे आइडेंटिटी क्या थी? आइडेंटिटी थी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो आप क्या करते थे, एक बार दोनों को ऐड करते थे, एक बार दोनों को सब्ट्रैक्ट करते थे, है ना। तो इसको ये लिखा जा सकता है, दोनों को ऐड करो और दोनों को अगले ब्रैकेट में सब्ट्रैक्ट करो। तो हमने देखो ये दोनों ऐसे स्क्वायर थे, दोनों को ऐड किया, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया। अब देखो 405 में 395 ऐड करोगे ना तो देखो क्या आएगा, 800। कैसे? फाइव फाइव टेन की zero, nine one ten zero, carry one, four three seven one eight. तो ये समझ में आया। अब देखो इसको माइनस करना है, देखो 10 का डिफरेंस है, माइनस कर लेना आप, है ना। तो 800 के 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, 8000। कुछ भी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ी, डायरेक्ट हो गया, है ना। तो इसलिए ईजी है। फॉर्मूला आप यहाँ मेंशन कर देना, ये वाला, ये वाला इसके बराबर में लिखना कि हमने ऐसे इसलिए लिखा। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पर।